नमस्कार। आइए सुनते हैं मुंशी प्रेमचंद द्वारा लिखी हुई एक कहानी, कामना तरु। राजा इंद्रनाथ का देहांत हो जाने के बाद कुंवर राजनाथ को शत्रुओं ने चारों ओर से ऐसा दबाया कि उन्हें अपने प्राण लेकर एक पुराने सेवक की शरण जाना पड़ा, जो एक छोटे से गांव का जागीरदार था। कुंवर स्वभाव से ही शांतिप्रिय, रसिक, हंस खेल का समय काटने वाले युवक थे। रणक्षेत्रा की अपेक्षा कवित्व के क्षेत्र में अपना चमत्कार दिखाना उन्हें अधिक प्रिय था। रसिक जनों के साथ किसी वृक्ष के नीचे बैठे हुए काव्य चर्चा करने में उन्हें जो आनंद मिलता था वह शिकार या राज दरबार में नहीं। इस पर्वतमालाओं से घिरे हुए गांव में आकर उन्हें जिस शांति और आनंद का अनुभव हुआ, उसके बदले में वह ऐसे ऐसे कई राज्य त्याग कर सकते थे। यह पर्वतमालाओं की मनोहर छटा, यह नेत्रारंजक हरियाली, यह जल प्रवाह की मधुर बीणा, यह पक्षियों की मीठी बोलियां, यह मृग शावकों की छलांगें, यह बछड़ों की कुलेलें, यह ग्राम निवासियों की बालोचित सरलता, यह रमणियों की संकोचमय चपलता, ये सभी बातें उनके लिए नई थीं, पर इन सबों से बढ़कर जो वस्तु उनको आकर्षित करती थी वह जागीरदार की युवती कन्या चंदा थी। चंदा घर का सारा कामकाज आप ही करती थी। उसको माता की गोद में खेलना नसीब ही नहीं हुआ था। पिता की सेवा ही में रत रहती थी। उसका विवाह इसी साल होने वाला था कि इसी बीच में कुंवर जी ने आकर उसके जीवन में नवीन भावनाओं और आशाओं को अंकुरित कर दिया। उसने अपने पति का जो चित्र मन में खींच रखा था वही मानो रूप धारण करके उसके सम्मुख आ गया। कुंवर की आदर्श रमणी भी चंदा ही के रूप में अवतरित हो गई। लेकिन कुंवर समझते थे, मेरे ऐसे भाग्य कहाँ। चंदा भी समझती थी, कहाँ यह और कहाँ मैं। दोपहर का समय था और जेठ का महीना। खपरेल का घर भट्टी की भांति तपने लगा। खस की टट्टियों और तहखानों में रहने वाले राजकुमार का चित्त गर्मी से बेचैन हो उठा और वह बाहर निकल आए और सामने के बाग में जाकर एक घने वृक्ष की छांव में बैठ गए। सहसा उन्होंने देखा, चंदा नदी से जल की गागर लिए चली आ रही है। नीचे जलती हुई रेत थी, ऊपर जलता हुआ सूर्य, लू से देह झुलसी जाती थी। कदाचित इस समय प्यास से तड़पते हुए आदमी की भी नदी तक जाने की हिम्मत न पड़ती। चंदा क्यों पानी लेने गई थी? घर में पानी भरा हुआ है, फिर इस समय वह पानी क्यों लेने निकली? कुंवर दौड़कर उसके पास पहुंचे और उसके हाथ से गागर छीन लेने की चेष्टा करते हुए बोले, मुझे दे दो और भागकर छांव में चली जाओ। इस समय पानी का क्या काम था? चंदा ने गागर न छोड़ी, सिर से खिसका हुआ अंचल संभाल कर बोली, तुम इस समय कैसे आ गए? शायद मारे गर्मी के अंदर न रह सके। कुंवर, मुझे दे दो, नहीं तो मैं छीन लूँगा। चंदा ने मुस्कराकर कहा, राजकुमारों को गागर लेकर चलना शोभा नहीं देता। कुंवर ने गागर का मुँह पकड़कर कहा, इस अपराध का बहुत दंड सह चुका हूँ। चंदा, अब तो अपने को राजकुमार कहने में भी लज्जा आती है। चंदा, देखो, धूप में खुद को देखोगे हैरान हो जाओगे, मुझे भी हैरान करते हो। गागर छोड़ दो, सच कहती हूँ पूजा का जल है। कुंवर, क्या मेरे ले जाने से पूजा का जल अपवित्र हो जाएगा? चंदा, अच्छा भाई, नहीं मानते हो तो तुम ही ले चलो, नहीं तो। कुंवर गागर लेकर आगे आगे चले, चंदा पीछे हो ली। बगीचे में पहुँचे तो चंदा एक छोटे से पौधों के पास जाकर रुकी।
बगीचे में पहुँचे तो चंदा एक छोटे से पौधे के पास रुककर बोली, इसी देवता की पूजा करनी है, गागर रख दो। कुमार ने आश्चर्य से पूछा, यहाँ कौन देवता है चंदा? मुझे तो नजर नहीं आता। चंदा ने पौधों को सींचते हुए कहा, यही तो मेरा देवता है। पानी पीकर पौधों की मुरझाई हुई पत्तियाँ हरी हो गईं, मानो उनकी आँखें खुल गई हों। कुंवर ने पूछा, यह पौधा क्या तुमने लगाया है चंदा? चंदा ने पौधों को एक सीधी लकड़ी से बांधते हुए कहा, हाँ, उसी दिन तो जब तुम यहाँ आए। यहाँ पहले मेरी गुड़िया का घरौंदा था। मैंने गुड़ियों पर छां करने के लिए अमोला लगा दिया था, फिर मुझे उसकी याद नहीं। घर के काम धंधों में भूल गई। जिस दिन तुम यहाँ आए, मुझे न जाने क्यों उस पौधे की याद आ गई। मैंने आकर देखा तो वह सूख गया था। मैंने तुरंत पानी लाकर इसे सींचा तो कुछ कुछ ताजा होने लगा। तब से इसे सींचती हूँ। देखो कितना हरा भरा हो गया है। यह कहते कहते उसने सिर उठाकर कुंवर की ओर ताकते हुए कहा, और सब काम भूल जाऊँ पर इस पौधे को पानी देना नहीं भूलती। तुम ही इसके प्राणदाता हो। तुम ही ने आकर इसे जिला दिया, नहीं तो बेचारा सूख गया होता। यह तुम्हारे शुभागमन का स्मृति चिन्ह है। जरा इसे देखो। मालूम होता है हंस रहा है। मुझे तो जान पड़ता है कि यह मुझसे बोलता है। सच कहती हूँ, कभी यह रोता है, कभी हंसता है, कभी रूठता है। आज तुम्हारा लाया हुआ पानी पीकर यह फूला नहीं समाता। एक एक पत्ता तुम्हें धन्यवाद दे रहा है। कुंवर को ऐसा जान पड़ा मानो वह पौधा कोई नन्हा सा क्रीड़ाशील बालक है, जैसे चुंबन से प्रसन्न होकर बालक गोद में चढ़ने के लिए दोनों हाथ फैला देता है, उसी भांति यह पौधा भी हाथ फैलाए जान पड़ा। उसके एक एक अणु में चंदा का प्रेम झलक रहा था। चंदा के घर में खेती के सभी औजार थे। कुंवर एक फावड़ा उठा लाए और पौधों का एक थाला बनाकर चारों ओर ऊँची मेड़ बना दी। फिर खुरपी लेकर अंदर की मिट्टी को गोंड दिया। पौधा और भी लहलहा उठा। चंदा बोली, कुछ सुनते हो क्या कह रहा है? कुंवर ने मुस्कराकर कहा, हाँ, कहता है, अम्मा की गोद में बैठूँगा। चंदा, नहीं, कह रहा है इतना प्रेम करके फिर भूल न जाना। मगर कुंवर को अभी राजपुत्र होने का दंड भोगना बाकी था। शत्रुओं को न जाने कैसे उनकी टोह मिल गई। इधर तो हित चिंतकों के आग्रह से विवश होकर बूढ़ा कुबेर सिंह चंदा और कुंवर के विवाह की तैयारियाँ कर रहा था। उधर शत्रुओं का एक दल सिर पर आ पहुँचा। कुंवर ने उस पौधे के आसपास फूल पत्ते लगाकर एक फुलवाड़ी सी बना दी थी। पौधों को सींचना अब उनका काम था। प्रातः काल वह कंधों पर कांवर रखे नदी से पानी ला रहे थे कि दस बारह आदमियों ने उन्हें रास्ते में घेर लिया। कुबेर सिंह तलवार लेकर दौड़ा, लेकिन शत्रुओं ने उसे मार गिराया। अकेला अस्त्रहीन कुंवर क्या करता? कंधों पर कांवर रखे हुए बोला, अब क्यों मेरे पीछे पड़े हो भाई? मैंने तो सब कुछ छोड़ दिया। सरदार बोला, हमें आपको पकड़कर ले जाने का हुक्म है। तुम्हारा स्वामी मुझे इस दशा में भी नहीं देख सकता। खैर, अगर धर्म समझो तो कुबेर सिंह की तलवार मुझे दे दो, अपनी स्वाधीनता के लिए लड़कर प्राण दूँ। इसका उत्तर यही मिला कि सिपाहियों ने कुंवर को पकड़कर मुश्कें कस दी और उन्हें एक घोड़े पर बिठाकर घोड़े को भगा दिया। कांवर वहीं पड़ी रह गई। उसी समय चंदा घर से निकली। देखा कांवर पड़ी हुई है और कुंवर को लोग घोड़े पर बिठाए जा रहे हैं। चोट खाए हुए पक्षी की भांति वह कई कदम दौड़ी, फिर गिर पड़ी। उसकी आँखों में अंधेरा छा गया। सहसा उसकी दृष्टि पिता की लाश पर पड़ी। वह घबराकर उठी और लाश के पास जा पहुँची। कुबेर अभी मरा न था, प्राण आँखों में अटके हुए थे। चंदा को देखते ही क्षीण स्वर में बोला, बेटी, कुंवर। इसके आगे वह कुछ न कह सका, प्राण निकल गए, पर इस शब्द कुंवर ने उसका आशय प्रकट कर दिया। बीस वर्ष बीत गए, कुंवर कैद से न छूट सके। यह एक पहाड़ी किला था, जहाँ तक निगाह जाती, पहाड़ियाँ ही नज़र आती। किले में उन्हें कोई कष्ट न था। नौकर, चाकर, भोजन, वस्त्र, सैर, शिकार, किसी बात की कमी न थी। पर उस वियोगाग्नि को कौन शांत करता, जो नित्य कुंवर के हृदय में जला करती थी। जीवन में अब उनके लिए कोई आशा न थी, कोई प्रकाश न था। अगर कोई इच्छा थी तो यही कि एक बार उस प्रेम तीर्थ की यात्रा कर लें, जहाँ उन्हें सब कुछ मिला, जो मनुष्य को मिल सकता है। हाँ, उनके मन में एकमात्र यही अभिलाषा थी कि उन पवित्र स्मृतियों से रंजित भूमि के दर्शन करके जीवन का उसी नदी के तट पर अंत कर दें। वही नदी का किनारा, वही वृक्ष का कुंज, वही चंदा का छोटा सा सुंदर घर उसकी आँखों में फिरा करता। और वह पौधा जिसे उन दोनों ने मिलकर सींचा था, उसमें तो मानो उनके प्राण ही बसते थे। क्या वह दिन भी आएगा जब वह उस पौधे को हरी हरी पत्तियों से लदा हुआ देखेंगे? कौन जाने वह अब है भी या सूख गया।
कौन अब उसको सींचता होगा? चंदा इतने दिनों अविवाहित थोड़े ही बैठी होगी। ऐसा संभव भी नहीं, उसे अब मेरी सुध भी नहीं होगी। हाँ, शायद कभी अपने घर की याद खींच लाती हो तो पौधों को देखकर उसे मेरी याद आ जाती हो। मुझ जैसे अभागे के लिए इससे अधिक वह और कर ही क्या सकती है। उस भूमि को एक बार देखने के लिए वो अपना जीवन दे सकता था, पर यह अभिलाषा न पूरी होती थी। दोस्तों, अभी आप सुन रहे थे मुंशी प्रेमचंद की लिखी हुई कहानी कामना तरु का प्रथम भाग।